तो गाइस आज के इस वीडियो में आप कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड सीखने वाले हैं, जैसे comprehend, pessimistic, unduly, refurbish, perception, repudiate, onward, infuriate, crisis, compensate और भी बहुत सारे। तो आज के इस वीडियो में हम इन सभी की मीनिंग के साथ उनके ऊपर कुछ रियल लाइफ से रिलेटेड एग्जांपल्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि अगर आप इन सभी वर्ड्स को अपने रियल लाइफ में यूज़ करोगे तभी तो इन वर्ड्स के यूज टू हो पाओगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आप कुछ ना कुछ नया जरूर सीखेंगे। So stay with me, my name is Nick and let's get going. तो हमारा फर्स्ट वर्ड है रिफर्बिश। रिफर्बिश इसका मतलब होता है नवीनीकरण करना, मतलब किसी चीज़ की मरम्मत करना, उसको सुधारना, in order to give fresh new look. जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, the mall is close for refurbishing, मतलब मॉल नवीनीकरण करने के लिए बंद है या फिर उसकी मरम्मत करने के लिए मॉल बंद है। The mall is close for refurbishing. एक और एग्जांपल है, my house was completely refurbished last month, मतलब पिछले महीने मेरे घर की पूरी तरीके से मरम्मत की गई थी या फिर उसका नवीनीकरण किया गया था। My house was completely refurbished last month. अगला वर्ड है हमारा comprehend. It means to understand something completely, मतलब किसी बात को या फिर किसी चीज़ को अच्छे से समझ लेना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I have comprehended what do you intend to do ahead. इसका मतलब होगा कि मुझे अच्छी तरीके से पता चल चुका है या फिर मैं अच्छी तरीके से समझ चुका हूँ कि तुम्हारा आगे करने का क्या इरादा है। I have comprehended what do you intend to do ahead. One more example, she is not sensible enough to comprehend the situation, मतलब वो स्थिति को समझने के लिए इतनी होशियार नहीं है या फिर इतनी समझदार नहीं है। She is not sensible enough to comprehend the situation. इसी वर्ड से जुड़ी एक नाउन है कॉम्प्रहेंशन। कॉम्प्रहेंशन इसका मतलब होता है किसी चीज़ को समझने की योग्यता या फिर किसी चीज़ को समझने की क्षमता। For example, he has no comprehension how difficult it is, मतलब उसे इतनी समझ नहीं है कि ये कितना कठिन है या फिर ये कितना मुश्किल है। He has no comprehension how difficult it is. एक और एग्जाम्पल है, it's utterly beyond his comprehension, मतलब ये पूरी तरीके से उसकी समझ के परे है, मतलब वो इसको पूरी तरीके से नहीं समझ पाएगा। It's utterly beyond his comprehension. अगला वर्ड है ऑनवर्ड। इसका मतलब होता है आगे की तरफ। For example, you should move onward forgetting all the things happened in past, मतलब जो पास्ट में चीज़ें हुई हैं उन सभी चीज़ों को भूल कर तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए। You should move onward forgetting all the things happened in past. एक और एग्जाम्पल है, व्हाट्स योर ऑनवर्ड प्लान, मतलब तुम्हारा आगे का प्लान क्या है या फिर तुम्हारा आगे का विचार क्या है। व्हाट्स योर ऑनवर्ड प्लान। और नेक्स्ट वर्ड इज अनड्यूली।
अनड्यूली, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा या फिर अत्यधिक। For example, she seems to be unduly worried, मतलब वो बहुत ही ज़्यादा चिंतित दिखाई दे रही है। She seems to be unduly worried. एक और एग्जाम्पल है, why are you unduly thinking of future, मतलब तुम फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा क्यों सोच रहे हो। Why are you unduly thinking of future. अगला वर्ड है हमारा रिप्यूडिएट। रिप्यूडिएट इसका मतलब होता है किसी बात का खंडन करना, या फिर आप बोल सकते हैं किसी बात को ना मानना, या फिर किसी बात को मानने से इनकार कर देना। For example, she repudiated my idea. इसको आप सिंपली ऐसे भी बोल सकते हैं, she didn't accept my idea. मतलब इसका होगा कि उसने मेरा आइडिया मानने से इनकार कर दिया या फिर उसने मेरा आइडिया नहीं माना। She repudiated my idea. One more example, he loves her a lot, he repudiated the divorce settlement. मतलब उन दोनों के बीच में जो भी तलाक का समझौता हुआ था उसको उसने मानने से इनकार कर दिया क्योंकि वो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। He loves her a lot, he repudiated the divorce settlement. अगला वर्ड है हमारा इन्फ्यूरिएट, मतलब किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला देना या फिर किसी को बहुत ज़्यादा क्रोधित कर देना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, when she saw me with another girl it infuriated her, मतलब जब उसने मुझे दूसरी लड़की के साथ देखा तो इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई या फिर इसने उसे बहुत ज़्यादा क्रोधित कर दिया। When she saw me with another girl it infuriated her. One more example, I am unduly infuriated with the people who backbite. यहाँ पर अनड्यूली का मतलब अभी मैंने आपको बताया, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा। तो इस लाइन का मतलब होगा मुझे उन लोगों की वजह से बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है या फिर वे लोग मुझे बहुत ज़्यादा क्रोधित कर देते हैं जो बैकबाइटिंग करते हैं, मतलब पीठ पीछे चुगली करते हैं। I am unduly infuriated with the people who backbite. अगला वर्ड है हमारा क्रेव, मतलब किसी चीज़ के लिए लालसा रखना या फिर किसी चीज़ के लिए तरसना। जैसा अगर मैं एग्जांपल लूँ, I was craving for momos, I went to fast food restaurant. मतलब मुझे मोमोज़ की बहुत ज़्यादा तलब हो रही थी या फिर मैं मोमोज़ के लिए बहुत ज़्यादा तरस रहा था, इसीलिए मैं एक फास्ट फूड रेस्टोरेंट में गया। I was craving for momos, I went to fast food restaurant. एक और एग्जाम्पल है, when he was speaking on the stage he was craving for the attention of people because no one was listening to him. इसका मतलब ये होगा कि जब वो स्टेज पर खड़े होकर भाषण दे रहा था तो वो लोगों की अटेंशन के लिए तरस रहा था क्योंकि उसे कोई सुन नहीं रहा था या फिर उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा था। When he was speaking on the stage, he was craving for the attention of people because no one was listening to him.
अगला वर्ड है हमारा पैसिमिस्टिक। इसका मतलब होता है निराशावादी या फिर आप बोल सकते हैं निराशापूर्ण। थोड़ा सा डीपली समझें तो आप बोल सकते हैं निराशा से भरा हुआ। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, he is pessimistic about his future, मतलब वो अपने फ्यूचर को लेकर पैसिमिस्टिक है, मतलब बहुत ज़्यादा निराशावादी है या फिर निराशा से भरा हुआ है। He is pessimistic about his future. एक और एग्जाम्पल है, don't be pessimistic, get up and try to get ahead in life. मतलब आप किसी को मोटिवेट करने के लिए बोल रहे हो कि निराशावादी मत बनो, उठो और ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करो। Don't be pessimistic, get up and try to get ahead in life. अगला वर्ड है हमारा कंपेनियन। इसका मतलब होता है साथी या फिर एक ऐसा पर्सन जिसके साथ हम बहुत ज़्यादा समय बिताते हैं या फिर इधर उधर घूमते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, we have been close companions for several years, मतलब कई सालों से हम अच्छे साथी हैं या फिर अच्छे दोस्त हैं। We have been close companions for several years. One more example, my dog has become a companion now, मतलब मेरा कुत्ता अब मेरा साथी बन चुका है, मतलब मैं उसके साथ बहुत ज़्यादा समय अब बिताने लगा हूँ। My dog has become a companion now. और नेक्स्ट वर्ड इज़ परसेप्शन, मतलब किसी चीज़ को लेकर दृष्टिकोण या फिर आप बोल सकते हैं राय। For example, when I visited this beautiful park, it changed my perception of the city. इसका मतलब ये है कि जब मैं इस ब्यूटीफुल पार्क में घूमा, मतलब इस सुंदर से पार्क में घूमा, तो इस शहर को लेकर जो मेरे पहले राय थी वो बदल गई। When I visited this beautiful park, it changed my perception of the city. एक और एग्जाम्पल है, what's your perception of your future, मतलब अपने फ्यूचर को लेकर तुम्हारा क्या दृष्टिकोण है या फिर तुम्हारी क्या राय है। What's your perception of your future. Next word is pardon. इसका मतलब होता है किसी को माफ़ी देना या फिर किसी को क्षमा देना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I can never pardon him for the things whatever he said, मतलब जो कुछ भी उसने कहा मैं उन चीज़ों के लिए उसे कभी क्षमा नहीं दे सकता या फिर उसको माफ़ नहीं कर सकता। I can never pardon him for the things whatever he said. एक और एग्जाम्पल है, she asked my pardon for taking so much time, मतलब बहुत ज़्यादा समय लेने के लिए उसने मुझसे क्षमा मांगी या फिर मुझसे माफ़ी मांगी। She asked my pardon for taking so much time. अगला वर्ड है क्राइसिस, मतलब बहुत ज़्यादा कठिनाई की घड़ी या फिर आप बोल सकते हैं संकट काल। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, economic system of a country was in crisis during lockdown, मतलब हमारी कंट्री का इकोनॉमिक सिस्टम, मतलब हमारी कंट्री की आर्थिक अर्थव्यवस्था लॉकडाउन के टाइम पर या फिर लॉकडाउन के दौरान संकट की स्थिति में थी।
Economic system of our country was in crisis during lockdown. One more example, I can always rely on my friends in crisis. मतलब संकट की घड़ी में या फिर संकट काल में मैं हमेशा अपने दोस्तों पर निर्भर रह सकता हूँ या फिर हमेशा अपने दोस्तों पर भरोसा कर सकता हूँ। I can always rely on my friends in crisis. अगला वर्ड है कॉम्पनसेट, मतलब किसी चीज़ के लिए हर्जाना देना या फिर किसी चीज़ की कमी को पूरा करना। For example, you hit my car, you will have to compensate for my loss. मतलब तुमने मेरी कार को ठोक दिया तो तुम्हें मेरे नुकसान की भरपाई करनी होगी या फिर तुम्हें मेरे नुकसान का हर्जाना देना होगा। You hit my car, you will have to compensate for my loss. एक और एग्जाम्पल है, my left hand is weak so my right hand has to work harder to compensate. मतलब जो मेरा उल्टा हाथ है वो कमज़ोर है, इसीलिए मेरे सीधे हाथ को थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी इसकी कमी को पूरा करने के लिए। My left hand is weak so my right hand has to work harder to compensate. अगली हमारी एक फ्रेज़ है टू बी ऑनेस्ट। इसका मतलब होता है सच कहूँ तो। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, to be honest I didn't speak ill of him. मतलब सच कहूँ तो मैंने उसके बारे में कुछ बुरा नहीं कहा या फिर मैंने उसकी कोई बुराई नहीं की। To be honest I didn't speak ill of him. एक और एग्जांपल है, to be honest I hadn't expected this from you. सच कहूँ तो मैंने तुमसे ये उम्मीद नहीं की थी। To be honest I hadn't expected this from you. So that's it guys for this video. Guys मैं जानना चाहता हूँ कि आपको इस वीडियो से कौन से नए वर्ड सीखने के लिए मिले, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पहला लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करते ही आप मेरे नए चैनल पर रीडायरेक्ट हो जाओगे। वहां पर जाकर उस नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं वहां पर भी वीडियोस अपलोड करता रहता हूं।